पूस्त कर नाम नमस्कार दोस्तों कैसे वुआ आज हम आपके लेकर आये हैं डेलुए में निकलूए भरती के बार में साउथीस वायरमेन, एजुकेशन कॉलिफिकेशन इस पोस्ट को अपलाई करने के लिए आपको मिनिमुम दसवी पास होना जरूरी है, ग्रैजुएट तथा पोस्ट ग्रैजुएट पास भी उमेदवार अपलाई कर सकते हैं, वो पोस्ट पे डिपेंड करता है किस पोस्ट के लिए याने सिलेक्ट होने पे आपकी पोस्टिंग 36 गड़ में होगी, तो जो भी हमेर उमेदवार 36 गड़ से है या 36 गड़ में जवाब पाना चाहते हैं इस पोस्ट को जरूर अपलाई करिएगा और आपका अप्लिकेशन बिशित करिएगा, नमबर ओव वेकिंसी या जो पोस् स्टय्नोग्राफर्स, इंगलिश और हिंधी, फितर, इल्यक्रिशन, वायर्स मेन, पोस्ट क भी हाप लैकंसी है या 31 जूल्य 2008 तो कुछ इस तरीके से भरती हो रही है एज लिमिट हम ऑफिशन नोटिफिकेशन में चेक कर लेंगे एज रिलाक्सेशन यहाप पर अप्लिकेबल है तो आपको आपके एज में भी रिलाक्सेशन मिलेगी चैन प्रक्र की यहाँ जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो रिटैन टेस्ट और इंटर्वी के द्वारा होने वाली है सालरी आपको यहाँ पर अच्छे कासी मिल जाएगी प्रती महा अप्लिकेशन फी आपको यहाँ पर नहीं भरने है पर यह कोई चोटी मोटी प्रोसेसिंग भरने है तो ओफिशल नोटिफिकेशन में वो चेक कर लेंगे अप्लाय करने के लिए आपको तीन लिंक्स दिये गए है एक उफिशल वेबसाइट की लिंक है और अप्लिकेशन फॉर्म की भी है उफिशल नोटिफिकेशन की लिंक पर आप यदि क्लिक करते हो तो यह पीडिएफ उपन हो जाएगा जिसमें आपको हिंदी में पूरी चा कर सकते हैं और 15 वर्स से 24 साल तक कि उम्मधवार अप्लाय कर सकते हैं एज आप अपनेटीशिप के लिए तो जो भी हमेर अप्लाय करने के लिए तुरंट अपलाय करिएगा और ऐसे जॉब्स की जान करिए ते आपको पाते रहना है तो जोडू हमारे चैनल को सब्सक्राइ और पसुर्ब लाइकन को भी प्रेस करें क्योंकि यह दिया डिया लाइकन को प्रेस करते हो तो यह आपको जो के पड्रेट से तुरन आएंगे वованना आपको आप नहीं आहेंगे यह उन से तुरन नहीं और परिवाक टोलिपके नहीत अपनुरे सकते हैं मिलेंगे आपके साथ ऐसी किसी और वीडियो में और उस चो लिंक अपनी डिस्क्रिप्शन में दिये उस पर जाकर आप ज़रू पुरिजानकरी प्राप्त कर लिएगा और इसी तरीके से जिससे आपको कोई शंका होगी तो जिसका आप सॉलूशन ढूंड सके वहाँ पर आशा करते दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी ये वीडियो आपको पसंद आई है तो जरू लाइक करें आपके जो सुजाओ हमें कमेंट सेक्षन में जरू भीजेगा आपके साथ ऐसे किसी और वीडियो में इस वीडियो को देखन के लिए धन्यवाद